आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर टू ऑफ स्टेटिस्टिक्स जो है कलेक्शन ऑफ डेटा। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है NATIONAL SAMPLE SURVEY OFFICE, जिसे हम NSSO भी कहते हैं। जैसे कि हम पिछली वीडियो में सेंसस ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ चुके हैं, जो क्या है, जो एक हर टेन इयर्स में होने वाला सेंसस है, जो हमें काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन देता है। किसके बारे में? सेकेंडरी डेटा से रिलेटेड हमें स्टेटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन देता है। जो हमारी रिपोर्ट्स एंड पब्लिकेशंस होती हैं NSSO की, जो है NATIONAL SAMPLE SURVEY OFFICE, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है किसका? सेकेंडरी डेटा का इंडिया में। जो NSSO है वो भी एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। क्या है? गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन। एंड ये किसके अंडर काम करती है? ये काम करती है ministry of statistics and implementation के अंडर ये काम करती है। एंड हम देखते हैं कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये क्या करती है, ये टाइम टू टाइम कुछ सैम्पल सर्वेज कंडक्ट करती है। एंड ये सैम्पल सर्वेज का मोटिव क्या होता है? ये सैम्पल सर्वेज करे जाते हैं जिससे कि ये कलेक्ट कर सकें बेसिक स्टेटिस्टिकल इंफॉर्मेशन। क्या कर सके? बेसिक स्टेटिस्टिकल इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सके। एंड ये स्टेटिस्टिकल इंफॉर्मेशन किससे रिलेटेड होती है? ये रिलेटेड होती है कुछ वैरायटी ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज से। एंड ये जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं ये हमारी रूरल एंड अर्बन एरियाज़ के या अर्बन पार्ट्स के बारे में होती हैं हमारे कंट्री के, यानी कि इंडिया के। रूरल मतलब गांव के एंड अर्बन मतलब शहरों के। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें तो हमारा 76 राउंड, क्योंकि हमने देखा ये सैम्पल सर्वेस क्या होते हैं, रेगुलर टाइम पीरियड पे होते हैं, टाइम टू टाइम होते हैं। तो ये जो सैम्पल सर्वे हुआ था 76 राउंड था ये उसका NSSO का। एंड ये करा गया था जुलाई 2018 से लेकर दिसंबर 2018 तक करा गया था। एंड ये किसके ऊपर था? ये था पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़, मतलब जिन लोगों को कुछ डिसेबिलिटीज़ हैं उनके ऊपर, ड्रिंकिंग वाटर के ऊपर, sanitation, hygiene and housing conditions के ऊपर ये करा गया था। ब्रॉडली अगर हम देखें तो रिपोर्ट्स और जो पब्लिकेशंस हैं NSSO की, वो क्या ऑफर करते हैं? वो स्टेटिस्टिकल इंफॉर्मेशन ऑफर करते हैं कुछ पैरामीटर्स पे जो हमारे इकोनॉमिक चेंज के लिए हैं। एंड ये जो पैरामीटर्स हैं ये कौन-कौन से हैं? इसमें हमारे पास आता है लैंड एंड लाइवस्टॉक होल्डिंग्स आता है, हाउसिंग कंडीशंस आते हैं एंड माइग्रेशन आते हैं, मतलब घर के कंडीशंस एंड माइग्रेशन, जो लोग एक जगह से दूसरी जगह पर चले जाते हैं उनके लिए। और ये इनके ऊपर जो स्पेशल एम्फेसिस, मतलब ज़्यादा जोर किस पे दिया जाता है? स्लम ड्वेलर्स पर।
एम्प्लॉयमेंट एंड अनएम्प्लॉयमेंट स्टेटस भी बताते हैं मतलब कि कितनी एम्प्लॉयमेंट है, कितनी नहीं है एंड क्या स्टेटस है, उसका भी बताते हैं हमें इंडिया से रिलेटेड। और हमें कंज्यूमर एक्सपेंडिचर भी बताते हैं इंडिया का, कि लोग कितना कंज्यूमर जो है कितना स्पेंड कर रहे हैं, उनका एक्सपेंडिचर रिलेटेड एंड इंक्लूडिंग हमें लेवल बताते हैं एंड पैटर्न बनाते हैं किसका, कंज्यूमर एक्सपेंडिचर का, जो डाइवर्स मतलब जो अलग अलग कैटेगरीज कर रहे हैं लोगों की, उनसे रिलेटेड ये हमें बताते हैं। मतलब कंज्यूमर एक्सपेंडिचर के साथ साथ वो हमें लेवल और पैटर्न्स भी बताते हैं कंज्यूमर एक्सपेंडिचर का अलग अलग कैटेगरी जो है लोगों का उनके बारे में। इसके साथ साथ हम देखते हैं वो हमें ये भी बताते हैं कि हाउस होल्ड इनकम मतलब घर की इनकम जो है इंडिया में उसके कौन कौन से या क्या क्या सोर्सेज हैं, मतलब हम कहाँ कहाँ से हाउस होल्ड इनकम अर्न कर सकते हैं। Unlike census of India, census of India को देखें तो ये काफ़ी डिफरेंट है उससे, क्योंकि जो रिपोर्ट्स एंड पब्लिकेशंस जो हैं हमारी NSSO की वो किस पे बेस्ड है, वो सैम्पल स्टडी पे बेस्ड है। मतलब जितनी भी हमारी आइटम्स होती हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं टोटल नंबर ऑफ आइटम्स, या जितनी भी हम जितनी भी लोगों पर या जो भी हमारा एरिया है इन्वेस्टिगेशन का, या जो फील्ड इन्वेस्टिगेशन का, वो पॉपुलेशन हो गई, लेकिन हम सिर्फ उसको जज ना करके उसके कुछ छोटे पार्ट को जज करते हैं एंड पूरी पॉपुलेशन या यूनिवर्स को उसके बारे में हम जनरलाइज करते हैं। तो ये जो सैम्पल स्टडी के ऊपर बेस्ड है, जिसमें हम कुछ ही लोगों को उनके ऊपर ही हम इन्वेस्टिगेशन या स्टडी करते हैं। तो ये हमारा सेंसस ऑफ इंडिया से इस तरीके से डिफर करता है, क्योंकि ये स्टडी सैम्पल बेस्ड है, जबकि सेंसस ऑफ इंडिया की जो स्टडी है वो पॉपुलेशन या यूनिवर्स बेस्ड है। तो ये हमने पढ़ा NSSO के बारे में। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।